हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आपको gk पढ़ना पसंद है तो इस वीडियो को अंतिम तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे gk के 15 सवाल पूछूंगा और उनके जवाब भी बताऊंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, ऐसा कौन सा जानवर है जो आंखें बंद करके भी देख सकता है? दोस्तों इसका सही जवाब है ऊंट। सवाल नंबर दो, ऐसा कौन सा तत्व है जो पानी में भी जलता रहता है? दोस्तों इसका सही जवाब है सोडियम। सवाल नंबर तीन, ऐसा कौन सा जानवर है जो उल्टा नहीं चल सकता? दोस्तों इसका सही जवाब है कंगारू। सवाल नंबर चार, ऐसा कौन सा जानवर है जिसकी तीन आंखें होती है? दोस्तों इसका सही जवाब है टिटोरा नामक जानवर। सवाल नंबर पाँच, कौन से जानवर का पेट सिर में होता है? दोस्तों इसका सही जवाब है झींगा मछली का। सवाल नंबर छः, किस ग्रह पर एक दिन एक साल के बराबर होता है? दोस्तों इसका सही जवाब है शुक्र ग्रह पर। सवाल नंबर सात, कबड्डी के खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? दोस्तों इसका सही जवाब है बारह खिलाड़ी। सवाल नंबर आठ, आसमान में सबसे ज्यादा चमकने वाला तारा कौन सा है? दोस्तों इसका सही जवाब है सीरियस तारा। सवाल नंबर नौ, दुनिया का सबसे महंगा फल कौन सा है? दोस्तों इसका सही जवाब है यूबरी खरबूजा। सवाल नंबर दस, किस देश का झंडा उल्टा हो या सीधा एक समान ही दिखाई देता है?
दोस्तों, इसका सही जवाब है जापान देश का। सवाल नंबर 11, खाना मुंह से पेट तक पहुंचने में कितना समय लगता है? दोस्तों, इसका सही जवाब है लगभग 7 सेकंड। सवाल नंबर 12, किस देश के लोग मोबाइल फोन का इस्तेमाल नहीं कर सकते? दोस्तों, इसका सही जवाब है पेरू देश के लोग। सवाल नंबर 13, भारत की सबसे पहली रंगीन फिल्म कौन सी थी? दोस्तों, इसका सही जवाब है किशन कन्हैया। सवाल नंबर 14, पेड़ पर लगने वाला दुनिया का सबसे बड़ा फल कौन सा है? दोस्तों, इसका सही जवाब है कटहल। सवाल नंबर 15, बताओ वह क्या है जो सुबह में 4 पैरों पर रहता है, दोपहर में 2 पैरों पर रहता है और शाम को 3 पैरों पर रहता है? दोस्तों, इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखें। दोस्तों, इसका सही जवाब है बचपन, जवानी और बुढ़ापा। दोस्तों, वीडियो का कोई भी पार्ट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।